नमबर चार परिशन के दीनों में हम चड़ावा बोलते हैं बोलते हैं कि नहीं कितने रूपिय के हैं हजारों लाखों रूपियों के इतना ही नहीं यह जो साही बाग हैं हर सार यहां से छरी बलता संग निकलेगा हर साल यहां पर गिरिलाज की या गिरनार की नवाणू होगी हर साल यहां पर कोई न कोई उबधान कराएगा हर साल यहां पर कोई न कोई अनुष्ठान रहता होगा लखों रूपियों का खर्च करके और करोडों रूपियों का खर्च करके हम मंदीर में स्थानक में प्रवन के अंदर तीर्थों के अंदर जाकर खर्चा करते हैं बगवान के नाम पर आप जो खर्चा करते हो वह रिस्पेक्ट है वह रिलेशन है मुझे लगता है कि आज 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 शिर्फ सोचने का ही काम कर रहे हैं अशुक भाई जैसे भी आज बोलना बंद हो चुका है तो दूसरों की क्या बात करूँ भगवान के नाम पर आज जो खर्चा कर रहे हो भगवान के साथ रिलेशन है इसलिए कि रिस्पेक्ट है दुनिया करती है तो मुझे भी करना जरूरी है या रिस्पेक्ट मैं मेरे आत्मा के लिए करू रिलेशन और उससे भी आगे बाद बताओ बाजार के अंदर धंदे में किसी के रूपिये दबा करके आप यदि कोई छरी पलता संग निकालो या नववानू कराओ मुझे बताईए वह रूपिया जो दबाया गए वो देना अच्छा कि उस रूपिये से संग निकालना उस रूपिये से भवन बनाना ये अच्छा क्या अच्छा है हम क्या करते है किसी का खौन चूज करके जो भी पैसा इकठा गिया उस पैसों से अंधरम कर रहे उससे अच्छा है एक भी रूपिया आप मत खर्चो लेकिन आपके पास जो भी रूपिया आवे वन नीती के इमांदारी से होने चाहिए याद है भगवान महवीर के समय में पुन्या स्राबकुआ था कितने मंदिर बनाए सुना कितने छरी पालते संग निकाले देखा कभी कितनी नववानू कराई पढ़ा कभी कुछ नहीं कराया रोज का एक सामाई किया इमांदारी से धंदा किया महवीर के जबान के उपर कौन चड़ा था जब स्रेणिक की नरक तोड़ने की बात आई तो महवीर ने कहा जाओ पुन्या के पास एक दिन का समाईक लेकर आओ आप जिस समाईक में बैठे हो न उसमें ताकत है एक नरक का पाप तोड़ने की आज समाईक में मिले आप कब मिलोंगे बावसी धकली चैतर सु तेरह सावे वंदारे आपने मलूगा और मेरा यह नसीब है कि मैं छे साल से एंदाबाद में हूँ और छे में से तीन बार तो मैं समाईक में प्रवचन करने को आया हूँ और मुझे कहने तो 2008 से सुरू किया ना तो ग्यारा साल हो यह बारा साल यह बारावा होगा बारा साल के अंदर सबसे ज्यादा समय समाईक के अंदर निस्रा देने वाला कौन होगा एक ही महराज अच्छा तो मेरे नाम पर यह आपने कर दिया लगता है मेरा यह नसीब है मैं कभी कुरुष्ण नगर मैं कभी गिर्दर नगर मैं कभी खानपूर था तब भी मुझे बुलाया गया और आथ तो मैं करीबन दस किलो मेटर दूर वासना से आया हूँ पुरी रात मैंने सोचा कि इन लोगों से आज कौन सी बात करू जरा बताईए आपका भाई है बिजनेस में अलग हो चुका है और भाई को धंदे के अंदर बहुत गरबड हो चुकी पचास लाग का देवा हो चुका है और दूसरी और आपने डिकलेर किया हम नवानू कराएंगे पांच करून का आपका खर्चा है अब मुझे जरा बताईए पहले नवानू करवाने की कि पहले आपका भाई का जो देवा है वो दूर करना का करते है कोई करना चाहिए हर जगह पर यह समझ लीजिए संसार के व्यवगार को गौन करके यदि आप धरम करते हो न उस धरम को भगवान मावीर भी सीगनेचर करने के लिए तैयार नहीं है किसी का प्यमेंट नहीं देते हो नोकर का पगार नहीं देते हो एक विश्टेग हो गई नोकर के पगार को आप काट लेते हो यह क्या लगाया यह क्या लगाया ऐसे बचा के पैसे आप यदि धरम में लगाओगे उससे आपका धरम भी राजी नहीं होगा